हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही कम oil में sahjan ki fali की sabji बनाने वाले हैं। इसे हम बहुत ही कम oil में बनाएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि ये tasty नहीं बनने वाली है। इसमें हम कुछ secret ingredients का यूज़ करने वाले हैं जिससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होने वाला है। आप भी कम oil में tasty sabji बनाना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले मैंने लिए पाँच से छः sahjan ki fali. सबसे पहले हम वीडियो में ये देखेंगे कि हमें इसे काटना कैसे है। तो ऊपर नीचे के मुंह को इस तरह से काट कर हटा देना है। उसके बाद हमें जो ग्रीन ग्रीन वाला छिलका दिख रहा है इसे हटा देना है। इसमें ऊपर ऊपर इस तरह के रेशे दिखेंगे, इन्हें भी हमें हटा देना है। उसके बाद इसे हमें एक एक डेढ़ डेढ़ इंच के लगभग टुकड़ों में काट देना है। देखिए इस तरह से हम रेशे हटाते जाएंगे और टुकड़ों में कट करते जाएंगे। देखिए इस तरह से सारी फली को हमने काट कर तैयार कर लिया है। हम हेल्दी और tasty sabji बना रहे हैं तो इसे हमें न तो oil में फ्राई करना है न ही पानी में उबालना है। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में एक से डेढ़ चम्मच oil लिया है। जब हमारा oil अच्छे से गर्म हो जाए तो हम इसमें राई के दाने, हींग और जीरा डालेंगे। इन्हें हमें अच्छे से तड़का लेना है। जब ये अच्छे से भुन जाएंगे तब हम इसमें दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसी के साथ हम कद्दूकस करा हुआ प्याज डालेंगे। आप चाहे तो प्याज को मिक्सर में पीस भी सकते हैं। और इन्हें हमें अच्छे से भूनना है। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि ये जल्दी से भुन जाए। जब प्याज थोड़ी सी भुन जाएगी तो अब हम इसमें पीसा हुआ टमाटर डालेंगे। इसी के साथ हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसी के साथ धनिया पाउडर डालेंगे और इन्हें अच्छे से भून लेना है। अब बारी आती है सीक्रेट मसालों की। जब मसाले अच्छे से भून जाएंगे तो हम इसमें सांभर पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच सांभर मसाला डाला है और इसी के साथ घर पे बना हुआ सातला मसाला, तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच सातला मसाला डाला है। ये मसाला घर पे बनाया है, इसकी recipe डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आप यहाँ से देख सकते हैं। इस मसाले का यूज़ आप किसी भी सब्ज़ी में कर सकते हैं या फिर रोटी या पराठे के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा tasty होता है। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे मूंगफली के दाने। तो मूंगफली के दानों को दरदरा खलबत्ते में कूट लेना है। कूटे हुए दाने से सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इन्हें हमें अच्छे से भून लेना है। जब सारे मसाले भून जाए तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद भी हम मसालों को भूनेंगे, क्योंकि इसमें हमने oil का यूज़ कम करा है। तो पानी डाल के हम मसालों को भूनेंगे तो ये और ज़्यादा अच्छे से भुन जाएंगे। और भुनने के बाद हम इसमें कटी हुई फली डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मसालों में मिक्स कर देंगे।
उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिस प्रकार की आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी का यूज़ करें। तो यहाँ पर मैंने लगभग डेढ़ से दो ग्लास पानी का यूज़ करा है। इसमें मैंने पानी का यूज़ करा है तो हो सकता है नमक कम हो, इसलिए मैं थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से यूज़ करें। अब हम इसे ढककर कुक कर लेंगे। दस से पंद्रह मिनट में हमारी सब्ज़ी अच्छे से कुक हो जाएगी, फली भी अच्छे से नरम हो जाएगी। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और हमारी सब्ज़ी तैयार है। Please like and subscribe. Thank you.